नमस्का इस्मार्ट लोग और एवरेज लोग के काम करने का तरीका इस्मार्ट लोग और एवरेज लोग दोनों को अगर आप सेम काम दीजिए दोनों सेम काम करेंगे लेकिन दोनों को काम करने का तरीका अलग होगा स्मार्ट लोग अपने तरीके से काम करेंगे और एवरेज लोग अपने तरीके से काम करेंगे पता है आपको इन दोनों में अंतर क्या है अधिकान्स 90% स्मार्ट लोग एवरेज लोगों से आगे निकल जाते हैं कुझ position कुछ वही करते हैं लेकिन समार्ट कारण क्या है काम करने का तश्य तरीका काम करने का तरीका आई लोगों से अलग है सम्टिंग डिफेंड है इसलिए वह दोगों से मिकल आगे के तरीके में, हर चीज में आगे निकल जाते हैं, एवरेज लोगों से, अब आप तोगे सर वो ऐसा क्या करते हैं, विलकुल, वो सम्तिंग डिपरेंट करते हैं अपने काम में, स्मार्ट लोग क्या करते हैं पता आपको, जब काम करते हैं न, तो वो हर किसी से सीखते हैं, current knowledge से update रहते हैं देश दुनिया में क्या चल रहा है अपडेट रहते हैं उनको पता है कि आने वाला समय किसका है वो पहले से तैयरी कर लेते हैं और average लोग क्या करते हैं वो भी काम करते हैं लेकिन average लोग अपनी मेनत पे ज़्यादा जोड लगाते हैं देश दुनिया में क्या हो रहा है वो उनको कुछ भी खबर नहीं रहता है किससे सीखना है वो सिर्फ अपने अनुपव से सीखते हैं दूसरों से नहीं सीखते हैं अचरी चानक क्या कहते हैं अगर आप खुद के अनुभव से सीखोगे ना तो यह जिन्दगी आपकी छोटी पढ़ जाएगी इसलिए आपको दूसरों के अनुभव से सीखना चाहिए लेकिन अगर आप हर बार अपने अनुबव से सीखोगे ना तो आपके जिनकी छोटी पड़ जाएगी सीखने के लिए इसलिए तो smart लोग दूसरों के अनुबव से भी सीखते हैं और average लोग अपने अनुबव से ही सीखते हैं इसलिए तो smart लोग दूसरों के काम करने के तरीके से आगे निकल जाते हैं और something कुछ different achieve करते हैं यही अंतर होता है smart लोगों और average लोगों में अंतर smart लोग जदा hard work नहीं करते हैं smart लोग hard work में विश्वास करते हैं लेकिन साथ में अपना दिमाग भी लगाते हैं वो देखते हैं कि अरे यार इस कारी में अपन के मेहनत कितनी लगेगी दिमाग कितना लगेगा अपन इसको किसी दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं या अपन उसको ऐसे करे तो ऐसे हो जाएगा जो smart लोग होते हैं वो हर कारी में दिमाग लगाते हैं कि इसको किस तरीके से किया जाए और average लोग क्या करते हैं बस मेहनत करते हैं मेहनत करके उस कारी को पूरा करने को सिस करते हैं तो उनका क्या होता है उनके सारी energy सारा time उसी में वेस्ट हो जाता है और समय निकल जाता है औ और smart लोग जब उस कारी को एक डिफेंट तरीके से करते हैं, अपना दिमाग लगा के करते हैं, तो hard work तो उसमें कम लगता हैं और वो कारी भी जल्दी हो जाता है। इसलिए ध्यान रखना ये अंतर होता है smart लोगों में कारी करने का तरीका और average लोगों में कारी करने का तरीका। तो आप भी smart तरीके से कर पाओगे और smart लोगों से की तरह कारी कर पाओगे।